हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं deloitte NLA के बारे में। NLA is national level assessment और उसके बारे में मैं आपको पैटर्न के साथ एनालिसिस यहाँ पर आपको देने वाला हूँ कि आपको क्या माइंड में लेकर चलना है, ठीक है। बाकी अगर आप एग्जैक्ट Exam Pattern की वीडियो देखना चाहते हो तो उन दोनों की लिंक मैं आपको दे दूंगा पिन कमेंट में, जिसको आप जाके चेक कर सकते हो। ये एक मोर आपकी एनालिसिस वीडियो होने वाली है जो कि एक इंपॉर्टेंट चीज रहेगी, ठीक है। सो पिन कमेंट में एग्जैक्ट पैटर्न वाली video. Not talking about this, यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर आप बी बीटेक बैकग्राउंड से हो या एमसीए बैकग्राउंड से हो, मतलब फोर ईयर या फोर ईयर प्लस वाले बैच से हो, तो आपको यहाँ पर टाइम मिलेगा 90 मिनट्स का, जिसमें आपके 65 एमसीक्यूज होंगे और दो कोडिंग क्वेश्चंस होंगे। और अगर आप बीसीए या बीएससी बैकग्राउंड से हो, ठीक है, मतलब अगर आप तीन ईयर वाले कोर्स से हो, तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे 40 MCQ plus two coding questions, ठीक है। तो जो दो कोडिंग क्वेश्चंस हैं उसमें बीएससी वाली में लेवल जो होता है वो थोड़ा सा ईजी होता है और ये जो है बी बीटेक वालों का थोड़ा सा हार्ड होता है। बाकी हम बात कर लेते हैं एमसीक्यू की, जो लगभग सेम ही है, सो उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं इंग्लिश। सो इंग्लिश में आपको यहाँ पर थर्टीन क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। अब talking about the cut off, the cut off is varies between eighty to ninety percent. Now one thing let me clear कि deloitte में जो होता है आपका कंसेक्यूटिव रिजल्ट निकलेगा, मतलब आ, मतलब जो आपका जो पूरा परफॉर्मेंस है, पूरा परफॉर्मेंस इस पे आपका इवेल्युएशन होता है रिजल्ट का कि आपका पूरा परफॉर्मेंस यहाँ पर पूरे टेस्ट में कै, आ, कैसा रहा है। और यहाँ पर सेक्शनल कट ऑफ भी एक बेसिक जाता है कि इतना सेक्शनल कट ऑफ तो आपको हिट करना ही चाहिए। तो आपको दोनों चीज क्लियर करने पड़ेंगे कि एक तो आपको पूरा परफॉर्मेंस अच्छा हो पेपर में और सेक्शनल कट ऑफ भी आप हिट कर पाओ, ठीक। टॉकिंग अबाउट इंग्लिश, तो देखो इंग्लिश एक ऐसा सेक्शन है deloitte का जो हमेशा से हार्ड आता है, तो इसके लिए आपको जो प्रिपरेशन है वो अपनी सबसे ज्यादा हाई लेवल करनी पड़ेगी। जितना भी आपका एप्टीट्यूड है उसमें जो सबसे हार्ड लेवल होता है वहाँ पे इंग्लिश का ही होता है। दूसरी बात, इस ये जो पूरा कंपटीशन है उसमें जो पार्टिसिपेशन है वो बहुत ज्यादा होता है। तो आप ये मान के चलो जो ओवरऑल पेपर है जो उसकी डिफिकल्टी है वो डिफिकल्ट इसलिए होगी क्योंकि हर सेक्शन का जो कट ऑफ होता है वो काफी ज्यादा हाई होता है। तो जो थर्टीन क्वेश्चन है इंग्लिश में उसका जो कट ऑफ है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ, वो एटी टू नाइन्टी परसेंट जाता है इंग्लिश के लिए। मतलब इतना आपको स्कोर करना पड़ेगा तब आप जाके ऐसा मानो कि आप इंग्लिश को क्लियर कर पाओगे, ठीक है। तो इसका आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और बाकी इंग्लिश के लिए जितना भी आपको बेसिक ग्रामर वगैरह है वो आपको पढ़ लेनी है, ठीक है। तो इसके बारे में हम Exam Pattern वीडियो में और रिसोर्स वाली वीडियो में ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं कि आपको क्या क्या पढ़ना है, उसका आपको पिन कमेंट में लिंक मिलेगा। इसमें हम कट ऑफ एनालिसिस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखें कि इसमें आप अच्छा परफॉर्म करें, ठीक है। Then बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की जो कि एप्टीट्यूड रहने वाला है। अब इस एप्टीट्यूड में आपको ट्वेल्व रीजनिंग के क्वेश्चन मिलेंगे और दस क्वांट के मिलेंगे। अब जो deloitte में क्वांट क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं ईजी लेवल के, तो ये बात आपको याद रखनी है। और जो रीजनिंग है वो आपकी लगभग ईजी मीडियम लेवल की आती है, ठीक है। तो क्वांट जो है वो सबसे ईजी एक चीज है जो इसमें पूछा जाता है। जो रीजनिंग का लेवल है वो लगभग मीडियम डिफिकल्टी तक टच कर सकता है। इसका जो कट ऑफ है वो नाइन्टी परसेंट तक जा सकता है। तो जैसा मैं आपको बताऊं, दस क्वेश्चन में से आप ये मान के चलो कि आप एक से दो क्वेश्चन मैक्सिमम गलत कर सकते हो। आपको दस में से एटलीस्ट आठ क्वेश्चंस तो यहाँ पर सही करने पड़ेंगे, तब आप मान के चलो कि यहाँ पर आपके सिलेक्शन के चांसेस बनेंगे। क्योंकि ये जो सेक्शन है वो कंपैरेटिवली इजी होता है इंग्लिश से, तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी ये देखना पड़ेगा कि आप इसमें थोड़ा सा स्कोर हाई कर पाओ, ठीक है, तभी यहाँ पे आपकी चीज बनती है। बाकी बाद में हम ओवरऑल कट ऑफ की भी बात करेंगे। जो रीजनिंग है, रीजनिंग में आपके जो सेटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन हैं और जितने भी अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन है वो यहाँ पर देखने को ज्यादा मिलते हैं। तो आप जितने भी अरेंजमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं, ब्लड रिलेशन वाले क्वेश्चन होते हैं, उनको आप ढंग से प्रिपेयर करके जाएं। छोटे छोटे क्वेश्चन उसके रिलेटेड आते हैं। बाकी मैथ्स में ज्यादातर फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस हमको देखने को मिलते हैं। जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो हाई जाता है, as high as 90%। So try to perform good in this. Okay, then next section is technical MCQ. Talking about this, इसमें आपको 30 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं and this section will evaluate your knowledge in testing, computer science, networking, cyber security and cloud computing in the chosen area and cut off will be around 70%। तो ये जो सेक्शन है ये थोड़ा सा कंपैरेटिवली डिफिकल्ट होता है। इसमें जो कट ऑफ है वो सबसे लो रहता है, दैट इज अराउंड 70%, और if you perform around 60 to 70% वो भी एक अच्छा आंकड़ा है अगर आप इतना सॉल्व कर पाते हो इसमें, क्योंकि इसमें क्या होता है कि ज़्यादातर बच्चे यहाँ पर गलती कर जाते हैं और जो क्वेश्चंस हैं इसमें वो आते हैं टोटल थर्टी फाइव, थर्टी, ठीक है। तो 30 क्वेश्चंस आपको टोटल देखने को मिलेंगे, जिसमें अगर आप ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू क्वेश्चंस के ऊपर अगर आप सॉल्व कर पाते हो तो वो एक अच्छा नंबर बन जाएगा अगर आप ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू के ऊपर क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हो। तो उसकी रीजनिंग, उसका रीजन ये है क्योंकि जो इसमें सी एस फंडामेंटल्स पूछे जा रहे हैं वो ज़्यादातर ऐसे सब्जेक्ट से पूछे जा रहे हैं जो कि जनरली लोग सिलेक्ट नहीं करते या पढ़ते नहीं है। लाइक नेटवर्किंग तो तब भी ठीक है, साइबर सिक्योरिटी और क्लाउड क्लाउड कंप्यूटिंग से रिलेटेड एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, तो वो एक डिफिकल्ट पार्ट है क्योंकि ये चीज़ें ज़्यादातर आदमी नहीं पढ़ता है। और टेस्टिंग और कंप्यूटर साइंस से बेसिक फंडामेंटल से भी क्वेश्चन आते हैं, तो टेस्टिंग में मैं जरूर कहूँगा कि टेस्टिंग आप ढंग से पढ़ के जाएं, एटलीस्ट सारे मॉडल्स के बारे में आपको पता होना चाहिए कि जैसे वाटरफॉल मॉडल है, एजाइल मॉडल है, ये सब क्या होता है, एसडीएलसी के बारे में पढ़ के जाएं कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल क्या होता है, तो ये सारी बेसिक चीज़ें होती हैं। नेटवर्किंग और सिक्योरिटी में आपका पूरा सीएन आता है, मतलब कंप्यूटर नेटवर्क्स आता है पूरे, जिसमें आपकी लेयर्स वगैरह सब कुछ, data packets, data networking protocols सब कुछ इसमें कवर हो जाता है। बाकी क्लाउड कंप्यूटिंग से भी आपके बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो क्लाउड कंप्यूटिंग में आपके क्लाउड से रिलेटेड बेसिक क्वेश्चन जो डेफिनेशंस वगैरह होती हैं, लाइक क्लाउड सर्वर्स क्या होते हैं, कैसे डेटा स्टोरेज वगैरह रहती है, उन सबसे रिलेटेड बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसमें टोटल नंबर क्वेश्चन रहते हैं थर्टी, ठीक है। देन बात कर लेते हैं कोडिंग क्वेश्चन की, तो two programming coding question, total time आपका नाइन्टी है पेपर का। अब आप अपने हिसाब से अप्रोक्सीमेटली देख लो कि आपको इसमें कितना टाइम मिलेगा, क्योंकि हर सेक्शन के लिए एक डिफाइंड टाइम होता है, आपको वो सेक्शन उतने में ही करना पड़ता है, ठीक है। देन यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं टॉपिक नीड्स टू प्रिपेयर। तो देखो जो इसमें दो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन इजी देखने को मिलता है और जो सेकंड क्वेश्चन है थोड़ा सा डिफिकल्ट देखने को मिलता है। जो इजी क्वेश्चन है वो ज्यादा रिलेटेड आता है array, string, matrix, two D matrix और बिट मैनिपुलेशन से। एरे स्ट्रिंग्स के basic to medium level questions आपको आने चाहिए करना। आप इसके लिए सबसे अच्छी साइट है हैकर रैंक, जिसका आप यूज कर सकते हो। हैकर रैंक के अगर आप इजी टू मीडियम वाले अगर क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पा रहे हो एरे और स्ट्रिंग्स में, तो ये काफ़ी सही चीज़ रहेगी, बिकॉज ये एक बेटर चीज़ है क्योंकि uh, उसी टाइप के क्वेश्चंस कहीं ना कहीं देखने को मिलते हैं जो कि हैकर रैंक पे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हैकर रैंक से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड रहता है ये test. So I would suggest कि बेस्ट आपका प्लेटफॉर्म रहेगा hacker rank to practice all the questions, क्योंकि उसी से मतलब मैंने जितना अभी तक देखा है उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। मैट्रिक्स और टू डी मैट्रिक्स के क्वेश्चंस पिछली बार देखने को मिले हैं, सो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मैट्रिक्स और टू डी मैट्रिक्स को भी थोड़ा सा पढ़ के जाएं और बिट मैनिपुलेशन आप जरूर पढ़ें। बिट मैनिपुलेशन के क्वेश्चन हमेशा से आ, कई बार टेस्ट में देखने को मिलते हैं सेट्स में, तो मैं सजेस्ट करूंगा आप बिट मैनिपुलेशन के बेसिक्स और बिट मैनिपुलेशन जरूर पढ़ के जाएं, ठीक है। जो सेकंड क्वेश्चन होता है जो लगभग हार्ड लेवल का होता है, उसमें एरे स्ट्रिंग्स से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, रिकर्जन आ सकता है, एल्गोरिथम रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं, ग्रीडी आ सकती है और सॉर्टिंग। अब इसमें कौन से टॉपिक्स इंक्लूड नहीं करें हैं, लिंक्ड लिंक लिस्ट, ठीक है। तो आपकी जो लिंक लिस्ट है उससे क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलते हैं, ग्राफ से क्वेश्चन नहीं देखने को मिलते हैं, कि जितने भी इंप्लीमेंटेशन बेस्ड क्वेश्चन है लाइक क्यू इंप्लीमेंट कर दो, स्टैक इंप्लीमेंट कर दो, वो सब आपको क्वेश्चंस नहीं देखने को मिलते हैं। और डीपी रिलेटेड क्वेश्चंस आपको काफी कम चांसेस है कि डीपी के कुछ क्वेश्चंस देखने को मिले। तो जो सेकंड क्वेश्चन है उसका लेवल थोड़ा सा हाई रहेगा और जनरली इन टॉपिक से रिलेटेड रहता है, ठीक है। सो उसके लिए भी आप हैकर रैंक के मीडियम लेवल के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हो टू बी गुड, ओके। इसका जो कट ऑफ है आप ये मान के चलो 1.5 क्वेश्चन होता है, तो आपको एटलीस्ट 1.5 या 1.5 से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ता है टू क्वालिफाई, ठीक है। सो आई होप मैंने पूरा एनालिसिस के साथ आपको सब कुछ चीजें समझाती होंगी। Thank you so much for watching.